दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल ST Classes में। आइए शुरू करते हैं आज की क्लास। तो दोस्तों, आज हम कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक्स के बारे में पढ़ेंगे जो आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। सबसे पहले हम Satellite यानी उपग्रह के बारे में जानेंगे। इसके बाद हम Types of Satellite, जिसमें कि Natural Satellite और मैन मेड Satellite आती हैं, के बारे में जानेंगे। इसके बाद हम इंडियन स्पेस प्रोग्राम के बारे में संक्षिप्त में देखेंगे। इसके बाद हम उपग्रह की कक्षीय चाल और परिक्रमण काल को प्रभावित करने वाले कारक के बारे में देखेंगे। इसके बाद हम कृत्रिम उपग्रह के प्रकार के बारे में देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। तो दोस्तों, उपग्रह के बारे में हम देखें तो उपग्रह किसी ग्रह के चारों ओर परिक्रमण करने वाला पिंड होता है, जो कि उस ग्रह के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण उस ग्रह के चारों ओर परिक्रमा करता है। इस वीडियो चित्र के माध्यम से आप देख सकते हैं कि एक उपग्रह पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगा रहा है। इस उपग्रह पर दो बल कार्य कर रहे होते हैं, एक पृथ्वी की ओर गुरुत्वाकर्षण बल तथा एक बाहर की ओर अपकेंद्री बल। यह दोनों बल इस उपग्रह को संतुलन की स्थिति में रखते हैं। यह दोनों बल यानी G M M upon R square और एम आर ओमेगा स्क्वायर एक दूसरे के बराबर होते हैं, जिससे यह उपग्रह संतुलन की स्थिति में बना रहता है और पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाता रहता है। तो उपग्रह के बारे में जानने के बाद अब आइए हम देखते हैं उपग्रह के प्रकार के बारे में। उपग्रह दो प्रकार के होते हैं, पहला है हमारा प्राकृतिक उपग्रह और दूसरा है हमारा कृत्रिम उपग्रह। प्राकृतिक उपग्रह की बात करें तो जैसे पृथ्वी का उपग्रह चंद्रमा है।
तो आइए जानते हैं हमारे सौर मंडल के सभी ग्रहों के उपग्रहों यानी उनके चंद्रमा के बारे में। सबसे पहले बात करें बुध यानी मरकरी के ग्रह की, तो इसका कोई भी उपग्रह नहीं होता। इसी प्रकार से वीनस यानी शुक्र का कभी कोई उपग्रह नहीं होता। मून हमारे अर्थ का उपग्रह है, आप जानते हैं। इसी प्रकार से मार्स के दो उपग्रह हैं, फोबोस तथा डीमोस। फोबोस तथा डीमोस मंगल ग्रह के उपग्रह हैं, ये इंपॉर्टेंट हैं और एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इसलिए इन्हें आपको ध्यान में रखना है।
बृहस्पति ग्रह के उपग्रह की बात करें तो इसके कुल 80 उपग्रह हैं, जिसमें कि गैनीमेड प्रमुख है और यह हमारे सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह है। सैटर्न यानी शनि ग्रह के सब सर्वाधिक तिरासी उपग्रह हैं, जिनमें से कि टाइटन प्रमुख है। यूरेनस यानी अरुण ग्रह की बात करें तो इसके कुल 27 उपग्रह हैं, जिसमें कि टाइटेनिया हमारा प्रमुख है। इसी प्रकार से वरुण यानी नेपच्यून ग्रह की बात करें, उसके उन्नीस उपग्रह हैं, जिसमें कि ट्राइटोन प्रमुख है। तो आइए अब जानते हैं पृथ्वी के कृत्रिम उपग्रह के बारे में भी। ये उपग्रह मैन मेड होते हैं और इन्हें भी प्राकृतिक उपग्रह की भांति पृथ्वी की कक्षा में स्थापित किया जाता है। कुछ प्रमुख भारतीय कृत्रिम उपग्रह की बात करें तो Aryabhata, RISAT one, INSAT B, G sat seven R इनमें प्रमुख हैं।
कृत्रिम उपग्रह के प्रकार के बारे में हम आगे विस्तार से बात करेंगे। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक की बात की जाए तो ये हैं डॉक्टर विक्रम साराभाई। इनके बारे में आप वीडियो पॉज करके विस्तार से देख सकते हैं। इन्होंने ही भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम की शुरुआत की तथा इसरो की स्थापना में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अब आगे बात करें तो भारत के पहले उपग्रह की, तो यह है आर्यभट्ट, जो कि 19 अप्रैल 1975 में लॉन्च किया गया था। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान यानी इसरो की बात करें तो इसका मुख्यालय बेंगलुरु में है और इस, इसकी स्थापना 15 अगस्त 1960 को हुई थी।
तो आइए अब देखते हैं उपग्रह की कक्षीय चाल किन किन कारकों पर निर्भर करती है। बगल में दिए गए चित्र में आप देख सकते हैं कि एक उपग्रह ग्रह के चारों ओर चक्कर लगा रहा है। तो उस उप, इस उपग्रह की कक्षीय चाल उसकी पृथ्वी तल से ऊंचाई पर निर्भर करती है। उपग्रह पृथ्वी तल से जितना अधिक दूर होगा उतनी ही उसकी चाल कम होगी। यानी अगर उपग्रह की कक्षा पृथ्वी के समीप है तो उसकी चाल अधिक होगी और यदि उसकी कक्षा पृथ्वी से दूर है यानी अधिक ऊंचाई पर है तो उसकी चाल कम होगी। पृथ्वी के जो अति निकट चक्कर लगाने वाले उपग्रह होते हैं उनकी कक्षीय चाल लगभग आठ किलोमीटर मीटर प्रति सेकंड होती है। ये सर्वाधिक है, यानी अति निकट चक्कर लगाने वाले उपग्रह की कक्षीय चाल आठ किलोमीटर प्रति सेकंड तक होती है। आगे बात करें तो उपग्रह की कक्षीय चाल उसके द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करती है, यानी एक ही कक्षा में भिन्न भिन्न द्रव्यमानों के उपग्रह की कक्षीय चाल समान होती है। अब हम बात करेंगे उपग्रह के परिक्रमण काल को प्रभावित करने वाले कारकों के बारे में। उपग्रह का परिक्रमण काल भी केवल उसकी पृथ्वी तल से ऊंचाई पर ही निर्भर करता है और उपग्रह जितना अधिक दूर होता है उसका परिक्रमण काल उतना ही अधिक होता है। यानी उपग्रह का परिक्रमण काल भी उपग्रह की कक्षीय चाल की तरह ही उसकी ऊंचाई पर निर्भर करता है। यानी उपग्रह का जितना ही पृथ्वी से अधिक ऊंचाई पर होगा उसको चक्कर लगाने में उतना ही अधिक समय लगेगा। अति निकट स्थित उपग्रह को चक्कर लगाने में कम समय लगेगा, जबकि अधिक दूर स्थित उपग्रह को चक्कर लगाने में अधिक समय लगेगा। पृथ्वी के अति निकट स्थित जो उपग्रह है उसका परिक्रमण काल केवल एक घंटे चौबीस मिनट होता है और यह सबसे कम है, यानी ये सबसे तेज उपग्रह का परिक्रमण काल है। इसके अलावा बात करें तो उपग्रह का परिक्रमण काल उसके द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता, यानी एक कक्षा में उपस्थित भिन्न भिन्न द्रव्यमान के उपग्रह का परिक्रमण काल समान होगा।
तो दोस्तों आज की क्लास में इतना ही। अगली क्लास में हम Artificial Satellite जैसे कि जियो स्टेशनरी, जियो सिंक्रोनस और पोलर Satellite के बारे में विस्तार से जानेंगे।
Thanks for watching this video. अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, धन्यवाद।